नमस्कार आप लोग देख रहे हैं आईडि आई नीज तो आईए दोस्तों जानते हैं आज की ताजा प्रेकिंग खबरे और मुखे समाचारों के बारे में 31 माई के बाद दो हपते को बढ़ाया जा सकता है लोगडाउन लोगडाउन में अभी कुछ छूट जरूरी मिली है लेकिन इसका खामियाजा हमें अजिक देखने को मिले यानि कि क्रोणा वाइरस का कहर और भारत में और बढ़ रहा है केक सिस अधिकारी ने बताये कि लोगडाउन का अगले चरन की समबाबना पहले जैसे लोगडाउन की तरह नहीं होगी और जादा फोकस 11 सहरों पर होगी जहां COVID-19 का के 70% मामले हैं इन सहरों में 6 बड़े महानगर दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, चन्नाई, अमदाबाद और कोलकता है इसके लाबा इसमें पूने, थाने, जैपुर, सुरत और इंदोर भी सामिल है करोना को रोकना असान नहीं, बैरिस के साथ जीने की आदर डालनी होगी हर कोई यही सवाल पूछता है कि यह करोणा कब खत्म होगा, हर कोई यही जानना चाहता है कि आखिरकार हम सब की पुरानी जिंद्की फिर से कब लौटेगी, कब हम अपने पुरानी आद्तों के साथ जीएंगे, तो काईदे से इसका कड़वा सच ये है कि फिल हाल तो करोना क पिछले साल ईद और इस साल की ईद की तस्वीर देखे तो जिन्दगी बदलने का मतलब समझ में आ जाएगा यहां तो रसमें दुनिया भी थी मौका भी था दस्तूर भी था फिर भी ईद से लोग दूरी रहे और कास बात सिर्फ ईद की होती तो सब कुछ किया जा सकता था रहें कि क्रोना के साथ जीने की आदर डालनी पड़ेगी यानि करोना से पहले की जिन्दगी जीने का जो तरीका था उसे बदलना पड़ेगा और हमें सब के साथ मिलाना और गले लगना सब साइद आप तस्वीरों को देखने को मिले बारत चीन सीमा विवात पर बढ़ते हुए तनाप पर अमेरिकी राश्पती ट्रम्प ने किया बीच बचाव भारत और चीन के बीच लद्दाक सीमा के पास तनाप जा रही है इस तनाप की गंभिरता अमेरिकी राश्पती ट्रम्प के बयानों से लगाई जा सकती है सबजी बेचने वाला का बेटा बना बिहार बोर्ड का टॉपर जी हां हिमानसु राज के पिता सुवाज सिंग बिक्रम गंच के टटपर बजार में सब जी बेते हैं बेतरीन, साधारन, परिवार का बेटा ही हिमानसु बेहत, कुशल लंगन और परश्रमी विद्धार थी था हिमानसु ने बताया कि बोर्ड की परिच्छा के लिए उन्होंने बिसेश मेहनत किया आता हुआ, दिन में करीब 14 गंटे पढ़ाई करते थे क्रोणा वाइरस संकट के बीच, रेलबे प्रवासी मजदूरों को घर पहुंचाने के लिए स्रमिक ट्रेन चला रही है, ट्रेन सुरू करने को लेकर केंद्रा और राज सरकार ने दाबा किया कि प्रवासी मजदूरों के लिए ट्रेन में सारी सुब्धायं उपलब्ध करा आई जाएगी, लेकिन मुंबई से बिहार जारी स्रमिक ट्रेन, सरकार के सभी दाबों की पोल खोल रही है, आलम यह है कि मुंबई से कटिहार के लिए ट्रेन 40 गंटे में भी गंतब अस्थान पर नहीं पहुंचे, इसके इलावा यात्री को खाना तो दूर पानी तक से यत्रियों को ट्रेन में सुबदा नहीं दी गई है, ट्रेन में यात्रा कर रहे है, एक यात्री ने बताया कि ट्रेन जहां ता स्टेशनों पर रोकी जारी है, ट्रेन में खाना तो दूर की बात पानी तक नसीब नहीं हो रहा है, लोग ट्रेन में गर्मी से परिशान है औ बापस लाने के लिए चलाई जा रही है कोट ने कहा है कि एर इंडिया 6 जून तक 10 दिन के बीज खाली सीट छोड़ने बिना प्रचालन कर सकती है इसके बाद इस फ्लाइट का प्रचालन बॉंबे हाई कोट के आदेश के मुताबिक ही होगा लाइव लॉक के मुताबि सुप्रीम कोट नेया आदेश बॉंबे हाई कोट के 22 मई को आदेश के खिलाब दाखिल नागरिक उडान मंत्रे और एर इंडिया की याचका पर सुनाई करते हुए दिया है बॉंबे हाई कोट ने उस आदेश में एर इंडिया को सोसल डिस्टेंसि को ध्यान में रखते हुए बीच की शीट खाली रखकर परचालर करने को कहा था इस मामले पर सुमरी कोट ने 25 में को काय कि समाने हालत में हम हाई कोट के अंतर आदेश में दखल देने के पक्च में नहीं होते आपको बता दे कि बॉम्बे हाई कोट में एर इंडिया के एक प् से भारतिये नागरी को बापस लाने में एरलाइन्स कोविड-90 के सम्बद में सुरुच्छा कदमों का पालन नहीं कर रही है दूसरी खबर भी जीनी बारिस से निकल के आ रही है जी हाँ दूसरी खबर महराष्ट को केरल मॉडल की जरुवत राज सरकार ने मांगी मदद महराष्ट सरकार ने करोणा से बुरी तरह परभावित पूने बॉंबे आद्रिदिक इलाके में महामारी से लड़ने के लिए अपचारिक रूप से पत्र लिकर किरस सरकाल से साहिता मांगी है महराष्ट के स्वास मंतरी राजे तुपी द्वारा कीरेल की स्वास देवं कल्यान मंतरी कीके सहलेजा से बात करने और करोणा महरी मारी की चुनोती पर चर्चा करने के लिए कुछ दिन बादियक कदम उठाया है कि निकट भविस और पूने में करोणा माले की संख्या बढ़ने की आकांसा है उन्होंने महाराष्ट के स्वास अधिकारियों की साहिता के लिए बिसेश डाक्टर और नर्सों की 50 टीम के लिए मंत्री सैलेजा से अनरोध किया है आपको बता दे कि उनकी सेवाओं के लिए महाराष्ट MBBS डाक्टर को प्रती मही ने 80,000 रुपे और MD और MS विसेश डाक्टर को प्रती मा दो लाख रुपे का भुकतान करने के लिए तियार है जिसमें फीजीशन और गहन्चिकिस्टिक भी सामिल है तीसरी खबर भी चीनी बाइरस से ही आ रही है जिहां लॉकड़ॉन में छूट से बड़े क्रोणा केस लेकिन इस्थिती काबू है जिहां आपको बता दे कि केजरी वाल ने एक बयान शेयर किया है दिल्ले के मुख मंतिरा अजबिन केजरी वाल ने करोणा बाइरस पर एक प्रेस कांफरेंस किया पिछले दिन दिनों से दिल्ले में करोणा का केस लगातार बढ़ रहा है इस पर बात करते हैं सीम ने खुद को माना कि लॉकड़ॉन में धील के बाद केस बढ़े हैं लेकिन साथी साथ उन्होंने यह भी काई की स्थिती काबू में हैं 17 तारी को लॉकड़ॉन में काफी डिल दे गई हैं आज एक हफते बाद वी या मैं कर सकता हूँ कि स्थिती नियंतरन में और कोई घबडाने बाली बात जब लॉकड़ॉन में डिल दी गई थी तब हमें अमीद साथी की केस में थोड़ी बरोत्री होगी थोड़ा बरोत्री हुए लेकिं चिंता की बात नहीं है वैसे आपको बता दे कि दिल्ले में संक्रामित केस के बारे में केजरिवाल ने बताये कि दिल्ली में अभी 13,418 पॉजिटिव केस हैं जिन में से 654 लोग ठीक हो चुके हैं चिहां राश्ठ ठाकरे का योगी पर पलटबार कहा बिना अनुमती के महाराष्ट में नहीं आने चाहिए प्रवासी मजदूर भले ही देश भर में क्रोणा बारस का प्रको कम नहीं हो रा लेकिन दूसरी ओर राजनेता पूरे मामले में राजनेती करने में नहीं चूक रह द्यान रखे प्रवास्चियों को अब महाराष्ट में आने से पहले उन्हें इजाजत लेनी पड़ेगी इसके साथी राज ठाकरे ने उद्दब ठाकर से पील भी किया है कि मनसे के प्रमुक निकाय कि महाराष सरकार को पुलिस टेशन में प्रवासी मद्रू का रिकार्ड बनाना चाहिए रिक और बड़ी खबर जो निकल के सामनी आ रही है जो है उत्तर भारत में गर्मी को लेकर जी हां उत्तर भारत में लगातार बढ़ रहा है पारा आएमडी ने जारी किया रेड अलट 48 डिगरी तक पहुंच सकता है तापमान उत्तर भारत के राजयों में ग थोड़ी रात मिल सकती है और इसके बाद कई इलाकों में हलकी बारिस होनी क्यों मीच जिताई जा रही है वैसे आपको बदा दे कि पूरे भारत में लगबग 45, 44, 46 डिगरी के आसपास तापमान रह रही है अगले पांच दिनों की बात करें तो उत्तर भारत के कई हिस्सों में गर्मी का प्रको बरता चला जाएगा दिल्ली, राजस्तान, पंजाब, हरियाना, चंडीगर, उत्तर परदेश, मत परदेश, और तेलंगाना की पारे की बात करें तो उत्तापमान 46, 48 डिगरी तक जा सकता है इस साल गर्मी को लेकर पहले ही रेडे लट जारी कर दिया गया है, एक और महत्पुन जानकारी कोटक बैंक की तरफ से आ रही है, जी हाँ, कोटक बैंक ने सेविए के कांट पर मिलने वाले ब्याज में कर दिया है, कटोती, नई बेजेदार लागू कर दिया गया है, कोटक महिंद्रा बैंक ने बचत खाते पर मिलने वाले ब्याज म ब्याज मिलेगा नई दरे 25 मई से लागू हो गई है जी हां आपको बता दे कि कोटक महंदर बैंक बचत खाते में इससे पहले एक लाख रुपे तक के जमा के लिए 3.75 फिस्टी और एक लाख से जादा पर 4.50 फिस्टी ब्याज मिलता था इस बैंक पे ब्याज दैनिक सेसरास के हिसाब से दिया जाता था लेकिन अब इस पर ब्याज दर घटा दिया गया है जो कहीं ना कहीं आम लोगों को काफी जादा परेशानी होने वाले है जिससे काफी जादा नुकसान लोगों को देखने को मिलेगा अगली ख़वर किसान से के लिए निकल के आ रही है जी हाँ कुवदादे की क्रोणा में खेती पर असर पड़ा है और दियुदिक मांग घटने और रिकॉर्ड पादन होने के कारण किसानों को पिछले साल के मुताबिद आधी कीमत पर बेचना पड़ रहा है मक्का क्रोणा महामारी के कारण किसानों को मक्के का बाजिमदान मिलना मुहाल हो गया है इसकी बज़ा या है कि मक्के में अदोधी की मांग खतम हो गया है दूसरी और मक्के के उतपादन में नया रिकॉर्ड बना है मक्का ही नहीं यहुँचाबल समेत मोटे अनाच के उतपाद म इस साल नया किर्तिमान बनाने का नुमान है इसके कारण निकट भविस में भी मांग बढ़ने की गुंजाइस नहीं दिखाई पड़ रहा है जी हां कोसी की कचार की मिट्टी मक्के की पैदावार के लिए काफी उबर है पिछले साल उचा भाव मिलने के कारण किसानों ने मक्के की खेती इस साल जादा किया है और अब उन्हें अने पौने दाम में बेचना पड़ रहा है जी हां बिहार में एक क्यूंटल करीब 1050 रुपे का बिकरा है जो कि कहीं ना कहीं पिछले साल से 500 रुपे का कम नुकसान देखने को मिल रहा है